Hello everyone, इस वीडियो में बात करेंगे stages of a travel agency तो अगर आपका travel agency business है या start करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत important होने वाला है आपको पता होना चाहिए आपको travel agency को लेके आपका क्या reason है कहां तक उसको लेके जाना चाहते हैं आप अपने travel agency business को कितना grow करना चाहते है फोर एक्जमपल अगर आप हिमाचल टूर packages में deal करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि मैं मुझे मेरी जो travel company हो हिमाचल के लिए best travel company बनानी है या top 10 में बनानी है जो हिमाचल टूर packages में deal करें या आप चाहते हो कि आप एक्जमपल ट्रैकिंग करते हो हिमाचल में ट्रैक्स टूर packages में deal करते हो तो पता होना चाहिए कि आपको कहां तक लेके जाना ट्रैकिंग के मामले में अगर कोई भी सर्च करें तो आपकी company सबसे टोप में आने चाहिए आपको best बनना है उस में अगर आप weekend trips organize करते हो किसी भी location से तो आज पास जो भी weekend trips जाते है weekend gateway है वहां से उस location से तो आपको पता होना चाहिए कि आपको कैसे grow करना है कहां तक लेके जाना आपको best बनना है उस area में तो इस तरीके से आपको vision clear होना चाह जो में डील करते हैं या international में domestic plus international दोनों दोनों packages में दोनों तरह के packages में deal करते हैं किसी एक location में आप deal करते हैं किसी particular tour packages में अपना niche defined कर रखा है आपने की honeymoon tour packages में deal करते हैं या adventure टूर packages में तो इस तरीके कि आप अगर आपने decide कर रहा है तो इस तरीके से मैं stages बताने जा रहा हूं कि किस तरीके की कौन-कौन सी stages होती जो मैंने observe किया ताकि आपको इससे help मिल से कि आपको पता हो कि आपको vision कहा अपनी company को लेकि आप अच्छे से vision बना पाओ और अच्छे से फिर उस vision क तो complete करने में आप पूरा अच्छे से महनत करने start कर दो तो stage first में क्या होता है इसमें तो company start start होती है for example जो भी start करना चाहरा है travel agency business तो वो नाम decide करता है उसको register करवाता है टूर packages decide करता है कौन-कौन से location में deal करनी है तो उससे क्या होता है वहां से जो फिर वो टूर packages के B2B rates लेना start कर देता है for example उसको हिमाचल टूर packages भी बेचने शुरू कर दिये उस first stage में उस agency ने उत्राखंड के भी राजस्तान के भी या कुछ international के भी उसे अच्छे vendors मिल गए जो उसे best B2B rate provide कर देता है तो वहां से उसने B2B rate लिए complete package को वहां से ले लेता है और फिर B2C business to customer जो customer आते है actually में जिनको travel करना है उनको sell करना start कर देता है तो starting में क्या होता है जो अपने family होगी friends होगी relatives होगया जिन customer को जिन customer को उनोंने service provide कि है वहां से फिर reference आना कर देते हैं stories लगाना शुरू कर देते हैं वहां से उनको leads आनी मिल जाती है B2B packages वो company से ले लेते हैं जो B2B packages complete provide कर दे तो इस तरीके से वो effort लगाते है lead को लेके आने में main होता है lead को लेके आना packages चलो आपने बनानी अब lead को लेके आना lead को convert करना ये important होता और उसको service देना service चलो जो एक दूसरी company है जिसने B2B आपको provide के वो provide कर देते complete service पर आपको leads के लिए मेहनत करनी पड़ती है यहां पर तो जो family friends होगे relatives होगे जो reference से आ रहे हैं ठीक है आप Facebook पे अपने effort लगा रहे हो lead generate करने में खुद से Instagram पे लगा रहे हो WhatsApp पे लगा रहे हो तो ये सारी च काम कर रहे हैं छोटा सो office बनाते हैं पास दस लोगों की team होती है ठीक है फिर थोड़ा बहुत lead purchase करना शुरू कर देते हैं जो बड़ी company होती है travel company जिनके पास बहुत सारी leads होती है वहां से lead purchase करना शुरू कर देते हैं तो वहां से फिर ये stage first में होता है कि वो leads ले रहे हैं और family, friends, relatives को B2B packages लेके और वो कर रहे हैं ये basically होती है stage first तो mostly stage first में काफी travel agents है जो मेरे connection में है वो first stage में है ठीक है जो leads के लिए काफी effort लगाते हैं काफी leads की requirement पूरी नहीं हो पाती lead purchase करते हैं वो भी जिन से lead purchase करते हैं वो companies पी वो जो travel companies है 4-5 travel agents को वो lead share करती है फिर उस lead को convert करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है तो ये फिर first stage में घूमते रहते हैं stage first से stage second में आने के लिए बहुत effort लगाने पड़ते हैं तो stage second के बाद कर लेते हैं stage second में हो गया ठीक है वो अपनी जो leads है वो खुद से generate करना फिर start कर देते हैं डिजिटल basically digital marketing यहाँ बी टूर packages में वो deal करते हैं जिनके best B2B rate है उनके पास तो वो अच्छी से website बनाते हैं ठीक है हिमाचल के जो packages है उत्राखंड के हैं उनके पास या किसी भी other destination की है उनकी अच्छी से फिर marketing करते हैं leads generate करने के लिए जैसे बड़ी company जहां से first stage में आप जहां से lead purchase कर रहे थे तो वो उनको उनको observe करो कि वो lead actually में कहां से generate कर पा रही है उनकी website पे आप देखना millions of millions में traffic होता है वो सारा कैसे है उन्होंने अपनी website को अच्छा बनाया ठीक है उन्होंने वहां से वहां से वो traffic लेके आये SEO किया उन्होंने अपनी website का काफी अच्छा content डाला उस destination से related traffic increase किया तो वहां से उनका traffic आना शुरू हुआ और जब website पे traffic आता वो उस destination के बारे में information लेने आता और वहां पे फिर वो lead भी वहां पे उस website को देखे जाता है और वही lead फिर वो आपको transfer आपको वो sell कर देते हैं ठीक है इसके other than फिर वो अपनी facebook page पे आप उनकी reach देखना है उनकी regularly google ads चलती रहती है facebook ads चलती रहती है ठीक है instagram ads चलती रहती है youtube पे वो video create करते रहते हैं ठीक है तो इस तरीके से वो basically digital marketing पे उनका काफी अच्छी command होती है ठीक है तो यह second stage होती है मतलब इसमें क्या होगा कि 70 to 80% leads आपको organic तरीके से generate करनी है आप leads के लिए किसी और पे depend नहीं हो आप leads खुद generate कर रहे हो जितनी आपको requirement है उस destination के लिए आप generate कर रहे हो for example आपका first package है मनाले टूर packages ठीक है तो उसके लिए आपको जितनी leads की requirement है वो generate कर पा रहे हो आप ठीक है इसके अधर दन यह तो स चास package है 100 package है 1000 package है इससे भी जादा package है ठीक है तो उन सभी packages की आप digital marketing से lead generate कर रहे हो और इसमें digital marketing में भी आप दो तरीके बहुत important होते हैं तो organic methods जो organically आप lead generate कर रहे हो और एक paid method जो आप पैसे दे रहे हो पे advertisement कर रहे हो इन platform पे Google पे Facebook Instagram YouTube पे तब वहां से lead आ रहे है तो 20-80% आपको organic methods पे focus करना है कि organically आपके पास leads आए 20-30% paid आप lead में focus करना है paid advertisement के through आप focus कर सकते हैं तो यह हो गया second stage तो इसमें क्या होता है कि digital marketing lead के मामले में वो किसी पे depend नहीं रहते lead खुद से generate करते हैं यह हो गया second stage हो गया तो इनके पास leads की कमी नहीं होती है और digital marketing से lead generate करना समझ में आ जाता है तो अब बात करते हैं third stage की third stage में बात करते हैं हम फिर complete technology digital marketing के साथ साथ ही फिर इनके जो portals होते हैं like complete CRM हो गया B2B portal create कर लिया इन्होंने B2C portal create कर लिया अच्छे से जहां पर customer आ रहे हैं booking कर रहे हैं जो direct customer है B2C customer है B2B portal भी इन्होंने create कर लिया technology का use करके B2B portal से क्या होता है कि जो नए customer है उनको direct फिर जो नए agent आ रहे हैं जो market में जो stage 1 में है उनको direct ये क्या करेंगे कि B2B portal ही दे देंगे वहां पर बस जो उनके हर destination के rates होंगे packages होंगे वहां पर जाएंगे जो नए agent होंगे वहां पर login करेंगे ठीक है उसके बाद फ destination के itinerary होती है ठीक है तो hotels होती है transportation सब details available होती है तो वो जो stage 1 में agent है वो stage 3 वाले जो companies है वहां पर जाएंगे वहां पर जाएंगे वहां उनको बीटूबी पोर्टल क्रियेट कर रहा उसके सारे connection है अच्छे vendors है उनके पास वहां से B2B rate लेंगे B2C को sell करेंगे और यहां पर फिर यहां पर यह company इस तरीके से फिर उनको B2B rate दे के यहां से यह अपना अच्छा जो profit कमा सकती है तो यह technology mainly digital marketing plus technology का यहां पर use होता है और यह जो छोटे agent है उनको भी पकड़ते हैं ताकि वो यहां से इनसे B2B rate लेना start करें तो basically यहां पर यह B2B rates अपने अपने जो B B2B है portal portal के थरू जो नए agent है उनको साथ share कर सकते हैं इसमें और क्या होता third stage में फिर इनके पास काफी B2B portal हो गया B2C portal हो गया फिर यह क्या होता है कि hotels में भी invest करना शुरू कर देते है hotels हो गया car caps हो गया bus हो गया for example किसी ने hotel lease पे ले लिया उन्हें पता चल गया कि हमारे प third stage तो यह थी third stage के बारे में अब बात करते हैं fourth stage के बारे में fourth stage में क्या होता है इसमें white digital marketing तो होई गई technology भी आ गई अब इन्होंने पूरा complete अपना portal ready कर लिया white labeling यह क्या करते हैं कि जो white label portal यह create कर देते हैं कि like back end में इन्होंने सब कुछ ready कर रखा है पूरी technology पूरा CRM बस आपको पूरा portal back end में आपको provide कर देंगे उसमें आपको क्या करना है बस अपनी company का logo लगाना है उस portal पे company का logo लगाना है website सब कुछ यह ready करके देंगे जो white label portal होता है वो पूरा complete इन्होंने बना रखा है बस वो आपका logo logo वहां पे लगाना है और आपको lead generate करनी है ठीक है तो उसके बाद क्या होगा कि यह back end में जितने भी packages है ठीक सारे इनके पास available होते हैं आपको website भी even create करके देंगे बन logo आपका होगा address आपका होगा mobile number आपका होगा back end पे सारा उन्होंने कर रखा होता है तो यह होता है white label solution जो बहुत सारी companies आपने भी देखा हो कि white label solution provide करते है company का नाम आपका होगा back end पे सारा process उनका होगा तो आप back end पे ज्यादा आपको tension लेने की जरूरत नहीं है बस आप lead generate करो वहाँ पे package confirm करो package की जो details है वो सारी back end में होती है और यहां से आप package book कर सकते हैं इन companies से ठीक है stage 5 में क्या आ जाता है stage 5 में आ जाता है franchise model जैसे बहुत सारी companies होती है फिर वो अपनी franchise ही दे देती है कि एक बहुत बड़ी company होगे like like जैसे for example मैं mcdonald's की बात करता हूं जो food food से related जो business है अब आपको उसकी franchise लेनी है तो आप उनसे franchise ले सकते हो उनका एक already brand बन चुका है अब आप जहां पे भी वो open करोगे वहां पे already लोग उस brand को है जो for example अगर कोई company बहुत बड़े level level पे है और लोग उसको जानते हो marketing वगरा खुद सारा spend कर रही है तो पूरा आपको help करेंगे आपको ना आप उनका नाम use कर सकते हैं उनके नाम से एक अपना startup शुरू कर सकते हैं एक branch शुरू कर सकते हैं पीछे backend पे marketing वो करेंगे सारे packages वो provide करेंगे आपके पूरा portal ready करके देंगे बस आपको उनके नाम से ही फिर वो काम करना पड़ेगा तो यह होगा franchise model यह हो गई 5th stage इस पर आते हैं फिर 6th पर आती है जब आप share market में list करते हो फिर उस company को ठीक है तो यह 6th stage में होता जब share market में share करते हैं लोग उसके share purchase कर सक हैं इसमें तो यहां पर 6th stage में हो गया जब share market में list होती है ठीक है 7th stage हो गया जो final stage है इसमें क्या हो गए कि मैंने इसको बोला है कि 7th stage में जैसे shark type जैसे बन जादे वो छोटी-छोटी जो फिर start-up होते हैं उनको purchase करना खरीदना शुरू करते हैं लाइक बहुत बड़ी company ब packages इन्होंने provide करने शुरू कर देए एक अच्छा brand बन गया इनकी पास रुपयों की कमी नहीं है तो क्या हो गया होता है यह जो छोटी company आज है जो काफी अच्छा कर रही है starting phase में है अपने तो उनको purchase करना शुरू कर देती है कोई अगर bus portal बनाए किसी ने किसी area में उसको purchase क लिए किसी ने car portal बना उसको purchase को उसको खरीद लिया उस company को ठीक को कोई hotel का start-up शुरू हो उसको खरीद लिया तो यह इस तरीके से फिर एक बहुत बड़ी बननी शुरू हो जाती है उनको खरीद के तो यह actually में हो गया one stop solution for old travel needs आपको कुछ भी requirement है आपको domestic packages चाहिए ठीक है आपको international packages चाहिए ठीक है आपको B2B portal की requirement B2C portal की requirement है white labeling चाहिए franchise चाहिए share market में होती तो यह होती है final stage तो यह हो गई आपकी 7th stage जिसमें purchase करना शुरू हो जाता है और one stop solution हो जाता है यह travel needs का app बन जाती है website बहुत अच्छी हो जाती है user base बहुत अच्छा हो जाता है इनका त latest video के बारे में ठीक है तो यह मेरा YouTube channel है regularly मैं यहाँ पर hotel business travel business related video share करता रहता हूं तो अगर आपको और भी videos देखनी है तो देखो यहाँ पर travel business hotel business related videos आप देख सकते हैं अगर आपको कोई question है please comment करो तो यह थी stages of travel agency तो आप अपना वीजन बनाओ कि आपको कहां तक जाना है top companies में आ सकते हो क्योंकि यह होना चाहिए कि आपसे best वहाँ पर कोई provide ना कर सके सबसे जादा आपको leads generate करनी है marketing से digital marketing से आप वो सारी चीज़े कर सकते हैं तो यह stage 1 हो गई 2 हो गई 3 हो गई 4 5th 6 7th stages के बारे में travel agency के जो stages होती है उनके बारे में मैंने आपके साथ share किया तो अगर कोई question है comment करो इस video के लिए इतना ही चैनल को subscribe करो मिलते हैं next video में bye have a nice day